नमस्कार दोस्तों स्वागर्थ करता हूँ आप सभी को टेकिराच यूटूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप अपने OPPO R7S या फिर किसी भी OPPO मोबाइल में इनसफिशेंट स्टोरेज प्राबलम को कैसे आप सॉल्फ कर सकते हो यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या होता है कि हम अपने मोबाइल में जो है हमारे पास जो है 6GB या फिर 12GB या फिर 34GB का जो है हमारे पास स्टोरेज रहता है लेकिन यहाँ पे storage जो है हमारे पास इतना होने के बाउजूद हम कम application चलाने के बाउजूद भी जो है हमारा storage यहाँ पे full दिखाता है तो केसे आप unwanted spaces को unwanted जगे को आप खाली कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा यह देखने के बाद दोस्तों आप अपने storage को 90% आफ सेफ कर सकेंगे ठीक है तो दोस्तों जली बिना देर के वेश शुरू करते हैं शुरू करने से पहले आपको बता दू कि दोस्तों यह दे आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर दिजे साथी साथ बेल आइकोन को भी दबा देना और इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी कर दिजेगा और दोस्तों यहाँ पे आपको बता दो कि यह दिया आप ओनलाइन पैसे कमाना चाहते है तो वीडियो دिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक लिंक दिल जाएगा आप चाहो तो चेक आउट कर सकते है यहाँ पे देखिए दोस्तों सबसे पहले आपको प्लेटेर पर जाना है प्लेटीर पर जाने के बात निया पे आप देख सकते हैं एक एप्लिकेशन है जिसका नाम है duplicate files fixer and remover ठीक है अभी क्या होता है कि दोस्तो हम अपने mobile में जो है हमें पता भी नहीं चलता है और हमारे mobile के inbued software से ही क्या होता है कि कभी-कभी बहुत सारे duplicate file create हो जाता है हमने photo कोई खीचा photo का duplicate बन जाता है कभी कोई document file दोता है वो duplicate बन जाता है वीडियो duplicate बन जाता है ठीक है उसके वज़े से यहाँ पर 30% storage वो बिना मतलब के खाके रहता है ठीक है तो इसके लिए दोस्तों आपको यह application डाउनलोड करना है और इसे open करना है ठीक है अभी दोस्तों यह application के जरी ऐसे भी कैसे fix करना है बताऊंगा आगे और भी दो तरीका बताऊंगा कैसे आप storage problem को fix कर सकते है वीडियो के साथ बने रहेगा तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है simply आपको यहाँ पर चलिए मैं back आता हूं यहाँ और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है full duplicate scan पे click करके यहाँ पे आपको scan now पे click करना है उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपका system के अंदर जितना भी images, videos, photos, music है वो सारा यहाँ पे scan होना शुरू हो जाएगा आप देख सकते हूँ यहाँ पे scan हो चुका है अभी दोस्तों यहाँ पे देखेगा कितना सारा duplicate file पड़ा हुआ है मेरे यहाँ पे आप देख सकते हूँ ठीक है अभी देखेए यहाँ पे 180 file पड़ा हुआ duplicate आप सोच के देखेए एक file यदि 10 MB का रहेगा तो आप सोच के देखेए यहाँ पे 180 file कितना होगा 1.8 GB का आपके अंदर में फाल्टू का space जो है वो खाके रखाया अभी आपको क्या करना है यहाँ पे delete now पे आपको क्लिक करना है ठीक है यहाँ पे delete now पे क्लिक करना है are you sure confirm कर दीजे ओके तो आपका जितना भी duplicate file है वो delete हो जाएगा ठीक है तो दोस्तो यह था आपका एक उपाई जिसके मदद से आप duplicate file जो है वो delete कर सकते है अभी दूसरा तरीका क्या आए कि दोस्तो आपको अपने mobile के settings पे जाना है और इसके बाद में दोस्तो यहाँ पे आपको application manager पे आपको जाना है हर mobile में अलग-अलग show होता है आपके mobile में शायद show करें apps या फिर application या फिर application manager जो भी application के अंदर आपको जाना है अभी क्या होता है कि दोस्तो हम जितने भी बड़े बड़े application चलाते हैवी application जैसे कि हो गया facebook, twitter, instagram, whatsapp हो गया इसमें क्या होता है कि दोस्तो हमारा जो है data हम search करते है login वगेरा करते है तो वो सारा details save होके रहता है ठीक है हमारा यहाँ पर inbuilt memory के अंदर तो उसी के वाज़े से हमारा जो है space बहुत ही कम हो जाता है अभी suppose कि मैंने facebook को open किया यहाँ पर app पे अभी यहाँ पे storage usage में में चला गया तो आप देख सकती कि 417 total यहाँ पे mb यह मतलब लेके रखा है ठीक है अभी इससे हटाने के लिए आपको क्या करना है clear data पे क्लिक करना है और उसके बाद में यहाँ पे दोस्तों आपको clear कर देना है अभी clear करने के बाद में क्या होगा कि आप यह data clear कर सकते है हर application का ठीक है अभी third option क्या आएगी दोस्तों यह दी यह सारे करने के बाद भी आपका storage जो ही वो कम नहीं हो रहा है तब आपको अपना mobile last option यह है कि आप अपना mobile को reset कर सकते है reset करने के बाद में क्या होगा कि जितना भी application का data usage वगरा है वो सारा खतम हो जाएगा तो खतम होने के वज़े से आप re-application इंस्टॉल करेगे तब आपका storage काफी आपके पास बच जाएगा तो यह तीन उपाय था दोस्तों मैंने आपको बता दिया तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंदाया होगा thanks watch